हेलो स्टूडेंट्स, आपको कहानी पसंद आ रही है, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो अब हम पढ़ते हैं एक और कहानी हिंदी में। आज की कहानी है छोटी सी लाल गेंद। चुनमुन को शाम के समय झूला पार्क की सैर अच्छी लगती थी। उसे लगता शाम होते ही झूला पार्क बाहें उठाए उसे पुकारने लगता, आओ चुनमुन, आओ जल्दी आओ। अब चुनमुन भला कैसे ना जाए। वह झटपट तैयार होकर झूला पार्क की ओर चल देता था। एक दिन की बात है, चुनमुन शाम के समय अपने दोस्त मिंटू के साथ झूला पार्क में घूमने निकला। वहाँ तरह तरह के झूले थे। आसपास खूब बड़े बड़े पेड़, फूल और हरियाली। चुनमुन के पास थी एक छोटी सी लाल गेंद। वह दोनों एक गुलमोहर के पेड़ के पास गेंद खेल रहे थे। उन्हें खेल में इतना मज़ा आ रहा था कि दूर दूर तक उनकी हँसी की खिलखिल सुनाई देती थी। अचानक गेंद उछली और पेड़ की डालों में पत्तों के बीच कहीं फंस गई। चुनमुन परेशान, मिंटू भी परेशान। दोनों ने पेड़ को हिलाने की कोशिश की, पर वह पेड़ भला कैसे हिलता। हमें ऊपर चढ़कर देखना चाहिए, चुनमुन ने कहा और झटपट बंदर की तरह पेड़ पर चढ़ने लगा। मिंटू बोला, देखो चुनमुन, कहीं गिर ना जाना। इस पर चुनमुन हंसकर बोला, चिंता ना करो दोस्त, मुझे आता है पेड़ पर चढ़ना। मगर चुनमुन ऊपर चढ़ा तो बड़ा कमाल हो गया। जैसे जैसे चुनमुन ऊपर चढ़ता जाता, उसकी छोटी सी लाल गेंद भी ऊपर ऊपर चढ़ती जाती थी। साथ साथ चुनमुन भी और ऊपर चढ़ता जाता। चुनमुन हैरान। फिर एक अजब किस्सा यह भी हुआ कि जैसे जैसे वह ऊपर चढ़ता जाता, पेड़ पर लाल लाल फूल खिलते जाते। देखते ही देखते पूरा पेड़ लाल लाल फूलों से भर गया। इतने सुर्ख लाल फूल जैसे पूरा पेड़ हंस रहा हो। चुनमुन को लगा हरे हरे पेड़ पर एक लाल परी नाच रही है। छम छमा छम छम छमा छम छम छमा छम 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 छम। यह मग्न होकर लाल परी का नाच देखता रहा देखता रहा। तभी उसे लगा पेड़ उससे कुछ कह रहा है। धन्यवाद। पेड़ बड़े प्यार से चुनमुन से कह रहा था, बहुत दिनों बाद मुझ पर फूल आए हैं तुम्हारे कारण।
सुनकर चुनमुन भी हंस पड़ा। उसकी हँसी भी वैसी ही लाल गुलाल थी, जैसे गुलमोहर के सुर्ख लाल फूल हंस रहे थे। साथ साथ मिंटू भी हंसने लगा। चुनमुन भी पेड़ को धन्यवाद देना चाहता था, क्योंकि उसी के कारण तो उसने लाल परी का नाच देखा था। पर उसने सोचा, क्या पता लाल परी का नाच सिर्फ़ उसे ही दिखाई पड़ा है या फिर औरों को भी। लेकिन चुनमुन की गोल सी लाल गेंद ने तो यह सारा तमाशा देखा ही था, इसलिए वह भी हंस पड़ी, खिल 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 कर खिल करके। आशा है आपको कहानी पसंद आई होगी। ऐसी और बहुत सी कहानियों को जानने के लिए, समझने के लिए चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना और दोस्तों में शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।